Hello friends, I am Shipali here and welcome back to our YouTube channel Meta Knowledge Klub. So friends, हमने ARITHMETIC PROGRESSION के चैप्टर नंबर फिफ्थ के 5.2 एक्सरसाइज के थ्री क्वेश्चंस कंप्लीट किए थे कल। आज हम फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, which term of the AP 3 8 13 18 is 78। It means बेटा आपको ये जो सीरीज है वो आपको एपी में गिवन है 3 8 13 और 18, उसमें कौन सी टर्म जो है आपकी वो 78 है। जैसे आपको ये एक सीरीज गिवन है 78, ये ए वन हो गई, ये ए टू हो गई, ये ए थ्री हो गई, ये ए फोर हो गई। इस तरह से चलते चलते ये हमें नहीं पता कौन सी टर्म है, ए एन टर्म हो गई ये, इसका मतलब ये क्या हो गई, ए एन टर्म हो गई। अब ये नहीं पता, जैसे 1 2 3 4 ऐसे हमें ये first term 1 and number of terms 1 है, इसमें नंबर ऑफ टर्म्स 2 हो गई है, यहाँ तक, यहाँ तक नंबर ऑफ टर्म्स 3 हो गई है, यहाँ तक नंबर ऑफ टर्म्स 4 हो गई है, इसी तरह यहाँ तक नंबर ऑफ टर्म्स कितनी हो गई है, एन। तो जो आपको एन, एन की वैल्यू है वो यहाँ से आपको वो फाइंड आउट करनी है, क्योंकि वो कह रहा है कि कौन सी टर्म, विच टर्म, टर्म मतलब एन, एन आपको यहाँ से फाइंड आउट करना है। ए एन कितना गिवन है आपको, 78। ए एन का फॉर्मूला मैंने आपको बहुत बार बताया हुआ है, A plus N minus one into D, that is 78। So A is 3 plus N minus one into D. What is D? A two minus A one, that is 5। So 5 is equal to 78। 3 plus five and five को बेटे इससे मल्टीप्लाई करा, minus five is equal to 78। यहां से क्या आ गया, फाइव एन माइनस टू, ये माइनस का 5 है, ये प्लस का 3 है, माइनस प्लस माइनस फाइव में से 3 माइनस करेंगे 2, लेकिन साइन बड़ी डिजिट का आ जाएगा, is equal to 78। Five N is equal to 78 plus two, N is equal to eighty upon five, five one जा फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी। तो एन जो है वो क्या आ गया आपका, 16। इसका मतलब जो सिक्सटीन्थ टर्म होगी आपकी वो आपकी क्या होगी, 78 according to this AP. Okay, next देखिए question number 5, find the number of terms in each of the following APs. बेटा नंबर ऑफ टर्म्स यहाँ पे फाइंड आउट करनी है, नंबर ऑफ टर्म, और यहाँ पे आपको क्या फाइंड आउट करना था, विच टर्म, टर्म ही फाइंड आउट करनी थी। यहाँ भी number of term find out करनी है, इसका मतलब एन ही फाइंड आउट करना है, सेम ऊपर वाले की तरह ही। तो इसमें दिया क्या हुआ है, 7 13 19, ये आपको एपी में गिवन है क्योंकि कह रहा है फॉलोइंग एपीज, यानी ये एपी में है, इसमें आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। अगर आप चेक करके देखेंगे भी तो 13 माइनस सेवन सिक्स, नाइनटीन माइनस थर्टीन सिक्स, डिफरेंस जो है वो सेम ही आएगा क्योंकि ऑलरेडी वो बोल रहे हैं एपी में है। So difference will be Thirteen minus seven that is six. यहाँ से बेटा जो 205 है वो सेम ऊपर वाले क्वेश्चन के तरह एन टर्म हो गई 205। यहाँ पे आपको फॉर्मूला अप्लाई करेंगे a plus n minus one into d is equal to 205। A क्या है बेटा seven plus n minus one into d क्या है आपका यहाँ पे six is equal to 205। So six n minus six is equal to 205 minus seven हो गया बेटा, ये सेवन उधर जाके। So six n is equal to इसमें से सेवन माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 198, देन प्लस सिक्स कर देंगे। So six n is equal to यहाँ पे क्या आ जाएगा 204 यहाँ से आ गया। So n is equal to 204 upon six. तो बेटा यहाँ से सिक्स से कट कर लीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट देखिए बेटा क्या कहता है, 18 15 1 अपॉन टू। इसमें भी आपको एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, सेम क्वेश्चन ये प्रीवियस वाला ही। तो एपी में आपको ये गिवन है। सबसे पहले आपको बेटा इसके अंदर कॉमन डिफरेंस फाइंड आउट करना होगा। 18 पे तो पहले इसको सिंप्लीफाई कर ले, 15 टू जो thirty plus one thirty one upon two, then thirteen, then minus forty seven. तो बेटा डिफरेंस जो होएगा वो क्या होता है आपका thirty one upon two minus eighteen, two LCM आएगा thirty one minus thirty six, ये आ जाएगा माइनस फाइव बाई टू। जो माइनस फाइव बाई टू है बेटा वो डिफरेंस की जगह डी की जगह पुट कर देंगे। ए एन जो आपको गिवन है वो माइनस फोर्टी सेवन गिवन है। So a plus n minus one into d will be minus five by two, इसको ब्रैकेट में रख लेंगे, is equal to minus forty seven हो गया बेटा यहाँ पे। तो ये क्या हो जाएगा, एटीन उधर जाके माइनस का हो जाएगा, n minus one minus five by two is equal to minus forty seven minus का eighteen. So n minus one into minus five by two is equal to minus minus क्या हो जाता है बेटा, प्लस हो जाता है, प्लस हो जाता है तो इन दोनों को प्लस कर देंगे तो ये आ जाएगा सिक्सटी फाइव और साइन जो है वो बड़ी डिजिट का आ जाएगा। यहाँ से अब फाइव बाई टू जो है वो उधर जाएगा। So n minus one is equal to minus sixty five into two upon minus five, minus से माइनस कट, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा fifteen. So n minus one is equal to twenty six. यहाँ से एन की वैल्यू क्या आ गई, twenty six plus one twenty seven. So twenty seven term of AP will be minus forty seven. अगर हम इसमें करते जाएंगे तो जो ट्वेंटी सेवंथ टर्म होगी वो आपकी क्या होगी, माइनस फोर्टी सेवन होगी यहाँ से। ठीक है बेटा, बेटा मैंने जो इसमें सॉल्व किया है ना ये इक्वेशन को, वो तीनों पार्ट्स में, फिफ्थ क्वेश्चन के दोनों पार्ट्स में और फोर्थ क्वेश्चन में, तीनों सेम क्वेश्चन है और तीनों में मैंने अलग अलग तरीके से इसको सॉल्व किया है। एक में मैं इसको इधर ले गई हूँ और फिर इसको इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया है। एक में मैंने इसको इधर ले गई हूँ और इसको इससे मल्टीप्लाई करने के बजाय इसको भी इधर मैंने ट्रांसफर कर दिया डायरेक्ट, इसको ऊपर इसको नीचे। अगर वहां पे सिर्फ अपॉन में नहीं भी था तो जो ऊपर था तो उसको नीचे लेके जा सकते हो आप। और एक में मैंने पहले इसको सॉल्व किया, इनको पूरे को सॉल्व किया, तब उसको उधर लेके गई हूँ। तो वो आपकी मर्जी है, आप कैसे सॉल्व करना चाहते हैं क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, check whether this is a term of AP 11852। Check करना है कि जो माइनस वन फिफ्टी है क्या वो इसकी एपी की, इस एपी की चेक करना है जो माइनस वन फिफ्टी है वो इस एपी की कोई टर्म है भी या नहीं है, है ना। जैसे 11 के बाद 8 आ रहा है, इसका मतलब अगर 10 होता तो वो एपी की टर्म नहीं है इस एपी की। तो इसी तरह से माइनस फिफ्टी इस एपी की टर्म है या नहीं है, तो चेक करते हैं बेटा। हम मान लेते हैं कि ये है। Okay, we let we assume minus one fifty is the term of AP 11 8 5 and 2। Then find a n is equal to minus one fifty हो गया। सेम क्वेश्चन की तरह हम चलेंगे, n minus one into d is equal to minus one fifty. तो बेटा ए क्या गिवन है आपको यहाँ पे 11 plus n minus one into d, eight minus eleven करेंगे बेटा, डिफरेंस क्या होगा eight minus eleven, that is minus three. Okay, minus three is equal to minus one fifty. तो बेटा यहां से इसको सॉल्व कर लीजिए, n minus one minus three is equal to minus one fifty, ये भी क्या हो जाएगा वहां जाके minus eleven. So n minus one is equal to minus minus plus हो जाता है, सो ये one sixty one upon minus three, ये भी माइनस का है, माइनस से माइनस कट हो गया। Then n is equal to one sixty one upon three plus one, तो ये क्या आ जाएगा बेटा थ्री एलसीएम आएगा, one sixty one plus three, one sixty four upon three. अब बेटा इसको कट करिए, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, then one, three four जा ट्वेल्व, then two zero, three six जा एटीन, थ्री सिक्स जा एटीन। तो बेटा आप देख रहे हो जो एन है वो पॉइंट में आ रहा है आपका, यहाँ पे एन जो है वो किस में आ रहा है, पॉइंट में। अगर एन पॉइंट में आ रहा है तो बेटा क्या ये सही है हमारा जो नंबर ऑफ टर्म्स है वो पॉइंट में हो सकती है? जिस तरह से आप नंबर ऑफ पर्सन्स को पॉइंट में नहीं गिन सकते उस तरह से नंबर ऑफ टर्म्स को भी कैसे गिन सकते हैं? ये वन है, ये टू है, क्या आप इसको टू पॉइंट फाइव बोलोगे? नो, थर्ड टर्म है, ये फोर्थ टर्म है, तो ये पॉइंट में इम्पॉसिबल है। So we can say minus one fifty is not a term of this AP. Okay, you can write this statement that minus 150 is not the term of AP 11852 and so on up to. Okay, तो बेटा आज की वीडियो हमारी यहीं खत्म होती है, कल आगे के क्वेश्चंस हम देखेंगे। Thanks for watching my video, please like, subscribe and share my channel. Thank you very much.